दोस्तों नमस्कार, मैं हूं जय और आप देख रहे हैं Jay's The News. Maharashtra विधानसभा से अभी अभी सुशांत सिंह राजपूत और दिशा सालियान के केस को लेकर एक बहुत ही बड़ी अपडेट आ रही है। जैसा कि आप सबको पता है कि सुशांत सिंह राजपूत और दिशा सालियान के केस को लगभग लगभग डेढ़ साल होने वाले हैं, लेकिन आज तक कोई भी अपडेट नहीं दी गई कि आखिरकार सुशांत सिंह राजपूत केस में हुआ क्या था। सेंट्रल एजेंसी के द्वारा भी इसमें इन्वेस्टिगेशन किया जा रहा है, लेकिन अब इन्हीं सब चीज़ों के बीच में एक अपडेट आ रही है जहां पर बताया जा रहा है कि आज जो है बीजेपी विधायक अमित साटम ने विधानसभा में दिशा सालियान और सुशांत सिंह राजपूत के मुद्दे को एक बार फिर से उठाया है। ऑफिशियली इस मुद्दे को उठाया गया है और सबसे बड़ी बात कि इसमें उनके द्वारा जो है पुलिस के द्वारा जो इन्वेस्टिगेशन की गई थी दिशा सालियान केस में, उस पर जो है कई बड़े आरोप लगाए गए हैं। जहां पर सबसे पहले उन्होंने बोला कि मेरे द्वारा जो है इस केस में लेटर भी लिखा गया था, जो कि सुशांत सिंह राजपूत केस में इन्वेस्टिगेशन कर रहे थे जो ऑफिसर, उनको जो है एक लेटर लिख के जवाब मांगा गया था कि आखिरकार दिशा सालियान केस में क्या हुआ है, सुशांत सिंह राजपूत केस में जो इन्वेस्टिगेशन की गई उसका क्या हुआ, जो एक लेटर मिला था दिशा सालियान केस में उसका क्या हुआ, और साथ में ही दिशा सालियान का जो फ़ोन था उसकी जो लोकेशन थी उससे क्या पता चला। इन सारे की सारी बातों को लेकर मैंने जो है जवाब मांगा था, लेकिन आज तक डेढ़ साल हो गया और पुलिस के द्वारा मुझे ये भी जवाब नहीं दिया गया कि आखिरकार दिशा सालियान के केस में हुआ क्या था। दिशा सालियान केस में सारे के सारे एविडेंस जो है वो डिलीट कर दिए गए थे। इनके द्वारा सीधे सीधे आरोप लगाए गए और साथ में इनके द्वारा ये भी बोला गया कि मैं एक विधायक पद पर हूँ और मैंने जो है पुलिस से रिक्वेस्ट की थी कि एक लेटर लिख के रिक्वेस्ट की थी कि मुझे जो है जानकारी दी जाए कि आखिरकार दिशा सालियान केस में क्या क्या चीज़ें हुई हैं और दिशा सालियान की जो है आठ जून को जिस दिन उनकी डेथ हुई है उस दिन वो कहाँ पर थी और उनके साथ में कौन कौन था। इन सारी की सारी बातों को लेकर मैंने जो है जवाब मांगा था, लेकिन उसको लेकर जवाब जो है पुलिस की तरफ से आज तक नहीं दिया गया। इनके द्वारा पुलिस के ऊपर एक के बाद एक कई बड़े आरोप लगाए गए और mumbai police को पूरी तरह से जो है इन्होंने एक्सपोज करके रख दिया है। साथ में ही आपको बता दूं कि आपको बता दूं कि बीजेपी विधायक अमित साटम के द्वारा विधानसभा में उठाए गए इस कदम पर काफ़ी ज़्यादा बवाल मचा हुआ है, क्योंकि कोई किसी ने भी नहीं सोचा होगा कि डेढ़ साल बाद जो है दिशा सालियान केस और सुशांत सिंह राजपूत केस को एक बार फिर फिर से ऑफिशियली विधानसभा में उठाया जाएगा और उस पर जो है फिर से बवाल मचाया जाएगा। बाय the way, इनके द्वारा इस तरह से कदम उठाए जाने के बाद इस पर काफ़ी ज़्यादा बवाल मचा हुआ है और लगातार इसको लेकर फिर से सवाल उठने शुरू हो चुके हैं। सबसे बड़ी बात कि विधानसभा में इसको ऑफिशियली इस बात को उठाया गया है तो हो सकता है कि आने वाले टाइम पे जो पुलिस है उसको जवाब देना ही पड़े इनके द्वारा जो लेटर लिखे गए हैं उसको लेकर। आपका क्या ओपिनियन है इस पर? आप अपना ओपिनियन कमेंट बॉक्स में बताएं और वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।